हेलो फेंट्स वेलकम टो सोट्स किचन तो दोस्तों आज हम बनाएंगे एक कोर्मा यानि अंडे का कोर्मा जैसे चिकन कोर्मा मता है उसे स्ट्राइल में बनाएंगे इसको भी तो चले शुरू करते हैं सबसे पहले हमने 6-8 उबलेवए अंडे ले लिए हैं अब इन अंडों में हम चीरे लगाएंगे चीरे जादा गहरे नहीं बिल्कुल हलके हाथ थे थोड़े थोड़े चीरे लगाएंगे अब एक कड़ाई में दो से तीन चम्मा चम तेल को गरम करेंगे मीडियम फ्यम थोड़े चम अंडों को फ्राइए करेंगे इसमें ताकि जो एक क्रिस्प लियर आजेंगे अच्छी तरीके से इसको फ्राइए करिंगे अंडों को यतों गूलें प्रेस इनके उपर पॉर्म नाउं जाएगा देखिए क्रेस्प फॉर्म हो गई एंडों के उपर अब इनको निकालके अलग रख देंगे और हम अपने कोर में की ग्रेविट यारी है एक कड़ाई के अंदर 100 ml करीब तेल को आपको गरम करना है यानि 6-7 चमच तेल को गरम करना है इसके अंदर प्याज की प्यूरी डालती नहीं है या प्याज का पेस्ट जो अभी आपका है तीन प्याज का हमने हैं पेस्ट बनाया है वो डालना है और इसको मीडियम फ्लेम पे आपको फ्राई करना जब तक जो है जो प्यास का पिस्ट वो गोल्डन ब्राउन कीर्ट का ना हुज़ा है सब तक kötü कप कलें अफ इसके नहीं खड़े मसाले डालेंगे 3 एकन पर्राओं का इसमें माब को मसाले को श्ब्द दो च्मच जिंजर गालें Near Abeclish का फालेंगे इसको भी आपको तीन से चार मिनट तक ही मीडियम फ्लेम पे फ्राइए करना है अब हम एक बोल में 200 ग्रहम दही लेंगे अब इसके अंदर सारे मसाले अड़ कर लें तीन चुधाई चमच लाल मिर्ज पाउडर एक चमच धनिया पाउडर एक चुधाई चमच घल्दी अच्छे से मिला लें अच्छे से एकदम फ्रैटेंगे इसे की जो मसाले में बड़िया तरीके से दः कंदर मिल जाएं बढ़िया सब पेच बन जाएंगे अब इस पेच को कड़ाई के अंदर डाल देंगे इस तक ही मसाला है अब इस मसाले को हमको एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पॉंटिनेसली इसको चलाते रहना है a म사ले को पढ वहिँ अब इसमा दागलस पानी डालेंगे यह जो दही का जो बऑल था जो मसाले वाला मैंने उसी में पानी डालकर उसी को मिक्स करके वही पानी इसको टाल दिया है कडाई में अब हम ग्रेवी को लो फ्लेम पे डखके पांच मिनट के लिए कुप करेंगे थोड़ा सा ग्रेवी को अब स्टार करेंगे पांच मिनट के बाद अब इसके अंदर हम जो हमारे एक्स थे उनको डाल देंगे हलके हथ से इसको मिक्स करेंगे अंडो को ग्रेवी के साथ धनिये के साथ, चलिए अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं, अंडो को हम बीच में से काट लेंगे दोस्तों में, उसके बाद इसकी प्लेटिंग करेंगे, ताकि यह जो खाने में भी असान है, दोस्तों कर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शे झाल